इस वाले वीडियो में मैं बताऊंगा कि किस थर से आप अपने फोटो के मतलब स्काई को रिटचिंग कर पाऊगे वह भी जश्ट कुछ ही स्टेप्स में यार यह फोटरेटिंग बहुत ही कमाल की होने वाली तो चलिए आज किस वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको अपने फोटो के सिटिंग पोज में किलिक करानी देन इसकी बाइज है किसी तरसे आप Your आप अपने फोटो के सबस्क कर सकते हो चाओ टो तो वहrukt के आपको सिख सकते जो कि basically आपका यूज में आता होगा देन इसको कर दे तो यहां से डन अब गाइज इसको कुछ इस तरह से क्रिसाइश करना है जिस तरह से मैं कर रहा हूँ डैन अब दिखें फोटो का ओपर लाने के हैं यहां के लेयर में आ जाना पड़ा격 है और इसको फर्ष्ट मे लें के आ पढ़ेगा अब गैज यहाँ की फोट को पर अच्छी तरह से अज्ड हो चुपा है अब यहाँ से कर देना है biscuit है है यह जाने के बाद अब आपको इसमे एक एड़ फोटो कर देना है लेंस फ्लिर पी एजी का थोड़ा से बच गया है तो यहां जहां जहां white particles आपको दीख रहे हैं तो उसको मैं erase कर लेता हूँ अब गाइस थोड़ा से सर के पास भी बच रही गया तो उसको भी मैं लगे हाथ erase कर लेता हूँ गाइस अब देखिए photo editing हमारी मतलब की draw tool में खतम हो चुकिए अब इसमें lens flare को कर देना है एड तो lens flare को मैंने रखा download folder में आप भी download करके रखेंगे lens flare को क्योंकि बहुत ही काम में आती है अब गाइस इसको कुछ इस तरह से आपको add कर देना देन इसकी blending mode को कर देना आपको screen और जहां पर जो text दिख ली नीचे में उसको इरेज़र तूल में जाके मैं कर देता हूँ simply erase और यहां से कर देता हूँ done अब गाइस हमारी photo editing pixart में तो हो चुकिए complete अब गाइस से माल मसाला बनने के लिए photo में पूरे दम बावाल बनाने क फोटो को थोड़ी सी background को और अच्छा लगाने के लिए तो उसको में save करके open कर ले ता हूँ lightroom में draw में three dots में click करके में कर ले तो save और open कर ले तो lightroom में five minutes later guys यहाँ पे मैंने photo को कर लिया open lightroom में अब दिखे lightroom में कुछ basic adjustment करने पड़ेंगे आपको अपने photo पे ताकि आपकी photo बहुत ही awesome दिखा और इस वाले lightroom के version के link मेरे इंस्टा के वायो में मिल जाएगा guys सबसे पहले इस वाले lightroom को open करने के बाद photo को open करने बाद यहाँ selective में gradient tool को आपको कर लेना open और नीचे से कुछ इस तरह से आपको just एक बाद ड्रॉ कर लेना मतलब swipe कर देना है अब gradient tool यहाँ पे draw हो जाएगा देन यहाँ light में चले जान और highlights को हलका minus कर देना है then इसकी shadows को भी हलका सा plus कर देना है और whites को प्लस कर सकते हो ने तो blacks को आपको plus ही करना है guys यहाँ तक आपने समझ लिया कि किस तरह से क्या करना है then यहाँ color में आके आपको इसकी समसे पहले tint को minus कर लेना हलका सा then इसकी वाइवेंस को आप जितनी में color और निखर के ही आएंगी then यह mix tool में orange color को select कर देना है और इसकी saturation को हलका कम कर देना है अब guys इसकी lumini case को में हलका high कर लेता हूँ अब देखिए यहाँ यहाँ पे yellow color और green color की हलका-लका saturation बढ़ा देना है then यहाँ पर आपको चले आना एकवा color में इसकी saturation को हलका हलका सा क minus कर देना है guys तो यहाँ मैंने देख सकता है अब कर लिया सभी adjustment अब यहाँ clarity tab में आ जाना है और इसमें हलका clarity add कर देना है और इसकी dignity amount को कर देना माइनस में और उसके बाद यहाँ triangle में आके sharpening noise reduction और color noise reduction को कर देना है add अब guys हमको again यहाँ पे color tab में चले आना है क्योंकि यह यहाँ पर हमने grass का color change नहीं किया था तो yellow tone में चले जाना देन इसकी hue का हलका सा minus करना है ज्यादा नहीं थोड़ा सा minus कर लेना देन यह green color का issue का कर लेना आपको minus अब यहाँ से कर लेना है done so guys यहाँ पर आप देख सकता हमारी photo editing हो चुके complete picture में after before मैं आपको just इस photo का दिखा कर देता हूँ ताकि यह और भी awesome दिखे है अब गयास देख सकते हैं कितनी awesome दिख रही है पिक्साट में और इसको किया मैंने lightroom में edit कुछ तो कुछ इस तरह कि हो गई है edit so यार अगर वीडियो पसंद है तो like कर दिए चले मिलते कि